मुंबई एरपोर्ट पर नौकरी का इश्तियार देख हजारों की तेदाद में नौजवान भीड की शकल में जमा हुए हैं जिसको देख देख देजभर में बेरोजगारी का सबुत नजर आ रहा हैं दरसल एर इंडिया की जानेब से एक इश्तियार दिया गया था कि मुंबई एरपोर्ट पर सामान लोडिंग अनलोडिंग की जाब अवेलेबल है जिसमें महिने की सैलरी 20-30,000 रुपय तक दीर जाएगी इस इश्तियार को देख सरी मुंबई से नहीं बलके मुलके मुक्तली फिलाखों से नौजवान मुंबई एरपोर्ट पर एक उम्मीद लेकर जमा हुए थे कि अगर ये जाब इन्हें मिल जाएगी तो अपनी लाइफ में ये काम्याब हो सकते हैं पर एर इंडिया ने अपने इश्तियार में ये नहीं बताया था कि इनके यहां सिर्फ 2000 के खरीबी जाब खाली हैं आपको बता दे एर इंडिया की जानिब से दी जाने वाली जाब में एरक्राफ्ट में सामान लोडिंग और अनलोडिंग करना होता है जिसके लिए नॉर्माल एजुकेशन भी काफी हैं पर बेरोजगारी की वज़ा से इस जाब के लिए बीए बीए और एमकॉम जैसी डिगरी होलडर कैंडियेट भी जाब की तलाश में यहां धक्के खाते देखे गए हैं इस वीडियो को देख कॉंगरेस के कई नेता बीजेबी गुजराद मॉडल को निशाना बनाते हुए कहा के रूलिंग पाटी देश भर में बेरोजगारी का मॉडल बना रही है और पिछले 10 सालों में बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है के नौजवान मजबूरी में रश्या और इस्राइल के लिए लड़ने जा रहे हैं और देश के हालात ऐसे हैं के जब कभी जॉब की बात की जाए तो नौजवान भीड की शकल में इस तरह जमा हो जाते हैं पर देश के लिए